माता रानी की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। आज मैं आप लोगों को वैष्णो माता की कथा सुनाने जा रही हूँ। शारदीय नवरात्र चल रहा है। इस नवरात्र के समय में बहुत सारे भक्तगण माता रानी की कृपा को पाने के लिए वैष्णो देवी के मंदिर जाते हैं और माता रानी के दर्शन को प्राप्त करते हैं। पुण्य फलस्वरूप माता रानी उनके सारे मनोकामनाओं की पूर्ति करते हैं। आइए आज मैं आप लोगों को माता वैष्णो की कथा सुनाने जा रही हूँ। प्रेम पूर्वक बोलिए माता वैष्णो की जय हो। बड़े ही श्रद्धा और विश्वास के साथ माता रानी की इस कथा को सुने। एक बार पहाड़ों वाली माता ने अपने एक परम भक्त पंडित श्रीधर की भक्ति से प्रसन्न होकर उसकी लाज बचाई और पूरे सृष्टि को अपने अस्तित्व का प्रमाण दिया। वर्तमान समय कटरा कस्बे से दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है हंसाली नामक गांव, जहां पर मां वैष्णो देवी के परम भक्त श्रीधर रहते थे। वह निसंतान होने से दुखी रहते थे। एक दिन उन्होंने नवरात्रि पूजन के लिए कुंवारी कन्याओं को बुलवाया और माता वैष्णवी कन्या वेश में उन्हीं के बीच आकर बैठ गईं। पूजन के बाद सभी कन्याएं तो चली गईं, पर माँ वैष्णो देवी वहीं रहीं और श्रीधर से बोली, सबको अपने घर पर भंडारे का निमंत्रण दे आओ। श्रीधर ने उस दिव्य कन्या की बात को मान ली और आसपास के गांवों में भंडारे का संदेश पहुंचा दिया। वहां से लौटकर आते समय गुरु गोरखनाथ व उनके शिष्य बाबा भैरवनाथ जी के साथ उनके दूसरे शिष्यों को भी भोजन का निमंत्रण दिया गया। भोजन का निमंत्रण पाकर सभी गांववासी अचंभित थे कि वह कौन सी कन्या है जो इतने सारे लोगों को भोजन करवाना चाहती है। इसके बाद श्रीधर के घर में अनेक गांववासी आकर भोजन के लिए एकत्रित हुए। तब कन्या रूपी माँ वैष्णो देवी ने एक विचित्र पात्र से सभी को भोजन परोसना शुरू किया।
भोजन को परोसते हुए जब वह कन्या भैरवनाथ के पास गई, तब उसने कहा कि मैं तो खीर पूड़ी की जगह मांस का भक्षण और मदिरा पान करूंगा। तब कन्या रूपी माँ ने उसे समझाया कि यह ब्राह्मण के यहाँ का भोजन है, इसमें मांसाहार नहीं किया जाता। किंतु भैरवनाथ ने जानबूझकर अपनी बात पर अड़ा रहा। जब भैरवनाथ ने उस कन्या को पकड़ना चाहा, तब माँ ने उसके कपट को जान लिया। माँ ने वायु रूप में बदलकर त्रिकूट पर्वत की ओर उड़ चली। भैरवनाथ भी उनके पीछे गया। ऐसा माना जाता है कि माँ की रक्षा के लिए स्वयं पवन पुत्र हनुमान जी भी साथ में थे। मान्यता के अनुसार उस वक्त भी हनुमान जी माता की रक्षा के लिए उनके साथ ही थे। हनुमान जी को प्यास लगी, तब माता जी ने उनके आग्रह पर धनुष से पहाड़ पर बाण चलाकर एक जलधारा निकाला और उस जल में अपने केश धोए। आज यह पवित्र जलधारा बाण गंगा के नाम से जानी जाती है, जिसके पवित्र जल का पान करने या इससे स्नान करने से श्रद्धालुओं की सारी थकावट और तकलीफें दूर हो जाती हैं। इस दौरान माता ने एक गुफा में प्रवेश कर नौ माह तक तपस्या की। भैरवनाथ भी उनके पीछे वहां तक आ गया। तब एक साधु ने भैरवनाथ से कहा कि तुम जिसे एक कन्या समझ रहे हो वह आदि शक्ति जगदम्बा हैं, इसलिए उस शक्ति का पीछा छोड़ दो। भैरवनाथ साधु की बात नहीं माना। तब माता गुफा की दूसरी ओर से मार्ग बनाकर बाहर निकल गईं। वह गुफा आज भी अर्धकुमारी या आदि कुमारी या गर्भजूनी के नाम से प्रसिद्ध है। अर्धकुमारी के पहले माता की चरण पादुका का भी वहां पर दर्शन होता है। वह स्थान है जहां माता ने भागते भागते मुड़कर भैरवनाथ को देखा था। गुफा से बाहर निकलकर कन्या ने देवी का रूप धारण किया। माता ने भैरवनाथ को चिताया और वापस जाने को कहा, फिर भी वह नहीं माना। माता रानी गुफा के भीतर चली गईं। तब माता की रक्षा के लिए हनुमान जी ने गुफा के बाहर भैरव से युद्ध किया।
भैरव ने भी हार नहीं मानी और जब वीर हनुमान निढाल होने लगे तब माता वैष्णवी ने महाकाली का रूप लेकर भैरवनाथ का संहार कर दिया। भैरवनाथ का सिर कटकर भवन से आठ किलोमीटर दूर त्रिकूट पर्वत की भैरव घाटी में गिरा। उस स्थान को भैरवनाथ के मंदिर के नाम से आज भी जाना जाता है। जिस स्थान पर माँ वैष्णो देवी ने हठी भैरवनाथ का वध किया, वह स्थान पवित्र गुफा अथवा भवन के नाम से प्रसिद्ध है। इसी स्थान पर माँ काली दाईं ओर, माँ सरस्वती मध्य में और माँ लक्ष्मी बाईं ओर पिंडी के रूप में गुफा में विराजित हैं। इन तीनों के समन्वित रूप को ही माँ वैष्णो के रूप को कहा जाता है। ये तीनों भव्य पिंडियों के साथ कुछ श्रद्धालु भक्त एवं जम्मू कश्मीर के भूतपूर्व नरेश द्वारा स्थापित मूर्तियां एवं यंत्र इत्यादि हैं। कहा जाता है कि अपने वध के बाद भैरवनाथ को अपनी भूल का पश्चाताप हुआ और उसने माँ से क्षमा दान की भीख मांगी। माता वैष्णो देवी जानती थीं कि उन पर हमला करने के पीछे भैरव की प्रमुख मंशा मोक्ष प्राप्त करने की थी। उन्होंने न केवल भैरव को पूर्व जन्म के चक्र से मुक्ति प्रदान की, बल्कि उसे वरदान देते हुए कहा कि मेरे दर्शन तब तक पूरे नहीं माने जाएंगे जब तक कोई भक्त मेरे बाद तुम्हारे दर्शन नहीं करेगा। उसी मान्यता के अनुसार आज भी भक्त माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के बाद आठ किलोमीटर की खड़ी चढ़ाई चढ़कर भैरवनाथ के दर्शन को जाते हैं। इस बीच वैष्णो देवी ने तीन पिंड सिर सहित एक चट्टान का आकार ग्रहण किया और सदा ही ध्यान मग्न हो गईं। इस बीच पंडित श्रीधर अधीर हो गए। वे त्रिकुटा पर्वत की ओर उसी रास्ते आगे बढ़े जो उन्होंने सपने में देखा था। अंततः वे गुफा के द्वार पर पहुंचे। उन्होंने कई विधियों से पिंडों की पूजा की और फिर उस पूजा को अपनी दिनचर्या बना ली। देवी उनकी पूजा से प्रसन्न हुई और उनके सामने प्रकट हुई और उन्हें आशीर्वाद दिया। तब से श्रीधर और उनके वंशज देवी माँ वैष्णो देवी की पूजा करते आ रहे हैं। माता वैष्णो की जय हो, माता काली की जय हो, माता सरस्वती की जय हो, माता लक्ष्मी की जय हो। माता वैष्णो देवी की एक अन्य पौराणिक कथा है जिसे मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ। माता वैष्णो की जय हो। बड़े ही श्रद्धा भावपूर्वक इस कथा को सुने, जिससे कि माता रानी की कृपा आपको प्राप्त हो। हिंदू पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जगत में धर्म की हानि होने और अधर्म की शक्तियों के बढ़ने पर आदि शक्ति के सत, रज और तम तीनों रूप महासरस्वती, महालक्ष्मी और महादुर्गा ने अपने सामूहिक बल से धर्म की रक्षा के लिए एक कन्या के रूप में प्रकट हुई। यह कन्या त्रेता युग में भारत के दक्षिण समुद्री तट पर रामेश्वर में पंडित रत्नाकर की पुत्री के रूप में अवतरित हुई। कई सालों से संतानहीन रत्नाकर ने बच्ची को त्रिकुटा नाम दिया, परंतु भगवान विष्णु के अंश के रूप में प्रकट होने के कारण वैष्णवी नाम से विख्यात हुई। लगभग नौ वर्ष की होने पर उस कन्या को जब यह मालूम हुआ कि भगवान विष्णु ने भी इस भूलोक में भगवान श्री राम के रूप में अवतार लिया है, तब वह भगवान श्री राम को पति मानकर उनको पाने के लिए कठोर तप करने लगी। जब श्री राम सीता जी के हरण के बाद माता सीता की खोज करते हुए रामेश्वर पहुँचे, तब समुद्र तट पर ध्यानमग्न कन्या को देखा। उस कन्या ने श्री राम से उसे पत्नी के रूप में स्वीकार करने को कहा। भगवान श्री राम ने उस कन्या से कहा कि उन्होंने इस जन्म में सीता जी से विवाह किया है और वह एक पत्नी व्रत का प्रण लिए हैं, किंतु कलयुग में मैं कलिक अवतार लूंगा और तुम्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार करूंगा। उस समय तुम हिमालय में स्थित त्रिकूट पर्वत की श्रेणी में जाकर तप करो और भक्तों के कष्ट और दुखों का नाश कर जगत कल्याण करती रहो। जब श्री राम ने रावण के विरुद्ध विजय प्राप्त किया, तब माँ ने नवरात्र मनाने का निर्णय लिया। इसलिए तब से लोग नौ दिनों के अवधि में रामायण का भी पाठ लोग करते हैं। श्री राम ने वचन दिया था कि समस्त संसार द्वारा माँ वैष्णो देवी की स्तुति गाई जाएगी। त्रिकुटा वैष्णो देवी के रूप में प्रसिद्ध होंगी और सदा के लिए अमर हो जाएंगी। माता वैष्णो देवी की जय हो, प्रभु राम की जय हो। माता रानी अपने भक्तों पर कृपा सदा बनाए रखती हैं और जो कोई भी भक्ति भाव से उनकी आराधना करता है माँ की कृपा सदा सर्वदा उन पर बनी रहती है। माँ दुर्गा की जय हो, माँ के नौ रूपों की जय हो, जय हो, जय हो। जिस प्रकार माँ दुर्गा ने उस ब्राह्मण देवता के ऊपर कृपा करी है, उसी प्रकार माँ दुर्गा कथा सुनने वाले को और कथा सुनाने वाले पर कृपा करें। माता रानी की जय हो, वैष्णो माता की जय हो, जय माता दी। यदि आप लोगों को यह कथा अच्छी लगी हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय श्री राम अवश्य लिख दीजिएगा। प्रिय भक्तों, आपको यदि यह वीडियो अच्छी लगे तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में जय माँ अवश्य लिख दीजिएगा। जो कोई भी नए हो मेरे चैनल पर तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा, जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, सारी जानकारी आप तक पहुंचे और माता रानी की कृपा आप लोगों पर सदा सर्वदा बनी रहे। माता रानी की जय हो। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कृपया बेल आइकन दबाना न भूलिएगा। धन्यवाद।